साथियों, आज का वीडियो SSC GD 6 march चारों शिफ्टों में आए हुए प्रश्नों पर आधारित है। वीडियो कंप्लीट देखिएगा, लाइक भी कर दीजिएगा और चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर से दबा दीजिएगा ऐसे ही कंटेंट देखने के लिए। चलिए सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करते हैं। बात करते हैं पहले मनरेगा की। मनरेगा से क्वेश्चन पूछा गया था कि मनरेगा के तहत कितने दिनों का रोजगार प्रदान किया जाता है। अच्छा, एक चीज़ और क्लियर कर दूं, इस वीडियो का जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके रखिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। तो मनरेगा में टोटल 100 दिनों का रोजगार आपको प्रदान किया जाता है, ठीक है। मनरेगा की अगर बात करें तो M N R E G A MNREGA, ठीक है, जिसको पहले नरेगा के नाम से जाना जाता था, इसका फुल फॉर्म क्या है? महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम, ठीक है। भारत में लागू एक रोजगार गारंटी योजना है और ये विश्व की नंबर एक योजना है, मतलब विश्व में ऐसी कहीं कोई योजना नहीं है। 2 अक्टूबर 2009 को विधान द्वारा इसे अधिनियमित किया गया था, ठीक है। और अगर यूपी की बात करूं जो है, उत्तर प्रदेश की अगर बात की जाए तो 2006 में उत्तर प्रदेश में इसको शुरू किया गया था, ठीक है। और भारतीय संसद ने अगस्त 2005 में नरेगा को पारित किया था, जो 2 फरवरी 2006 को लागू हुआ, ठीक है। अगला प्रश्न पूछा गया कि रणजी ट्रॉफी 2022-23 का खिताब किस टीम ने जीता, ठीक है। तो सौराष्ट्र इसका राइट आंसर है। सौराष्ट्र क्रिकेट टीम के पास 2022-23 संस्करण का वर्तमान खिताब है। उसने कोलकाता को ईडन गार्डन में फाइनल में बंगाल क्रिकेट टीम को हराया, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि फाइनल मैच कहाँ हुआ था रणजी ट्रॉफी का, तो कोलकाता के ईडन गार्डन में हुआ था। किसको हराया जो है, तो बंगाल क्रिकेट टीम को सौराष्ट्र ने हरा करके खिताब पे कब्जा किया। अगला प्रश्न है कि लेजिम नृत्य का संबंध किस राज्य से है? लेजिम नृत्य का संबंध है महाराष्ट्र से है, ठीक है। खो खो में कुल कितने खिलाड़ी होते हैं? खो खो में कुल टोटल 9 खिलाड़ी होते हैं। लेकिन ये एक चीज़ और क्लियर कर दूंगा आपको जो है, खो खो में प्रत्येक टीम में 12 खिलाड़ी होते हैं, लेकिन एक प्रतियोगिता के दौरान प्रत्येक पक्ष से केवल 9 खिलाड़ी मैदान में उतरते हैं, ठीक है। तो इस ऑप्शन में ध्यान रखिएगा, अगर 12 दिया है तो 12 टिक करेंगे, नहीं तो 9 टिक करेंगे, ठीक है। केवल 9 खिलाड़ी ही मैदान में उतरते हैं, ठीक। खो खो के बारे में और डिटेल में अगर बात करूं तो एक मैच में 2 पारियां होती हैं। एक पारी में प्रत्येक टीम को पीछा करने के लिए 7 मिनट और बचाव के लिए 7 मिनट मिलते हैं, ठीक है। खो खो की शुरुआत कहां से हुई थी? तो महाराष्ट्र से हुई थी, ठीक। अगला प्रश्न पूछा गया कि दीपिका पल्लिकल का संबंध किस खेल से है? तो रिपीटेड क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है ये, तो स्क्वैश, ठीक है। दीपिका पल्लिकल जो है एक पेशेवर स्क्वैश स्क्वायरर है, ठीक है। और इनका स्क्वैश एसोसिएशन महिला रैंकिंग में शीर्ष 10 में पहुंचने वाली पहली भारतीय हैं, ये भी ध्यान रखना है आपको, ठीक है। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस राज्य की साक्षरता दर 91.3% है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है मिजोरम, ठीक है। वैसे 2011 की जनगणना के अनुसार जो है केरल में कुल साक्षरता दर महिला ठीक है, मतलब कुल साक्षरता दर और महिला साक्षरता दर सबसे अधिक है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि चौथी पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी? तो चौथी पंचवर्षीय जो योजना है वो गाडगिल फार्मूले पर आधारित थी। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का साक्षरता दर कितना है? ये भी क्वेश्चन रिपीटेड है। ठीक है, 74.04%। ठीक है, मोंग मोंग त्योहार कहाँ मनाया जाता है? तो मोंग मोंग त्योहार जो है ये नागालैंड में मनाया जाता है। नागालैंड के संगतम लोगों द्वारा ये त्यौहार मनाया जाता है और हर साल सितंबर के पहले सप्ताह में पड़ता है। ये चीज़ ध्यान रखना है, थोड़ा त्योहारों के बारे में जो पूछा जाता है वो त्यौहार कब मनाए जाते हैं ये भी आपसे पूछा जाता है, क्वेश्चन बनते हैं इससे। ठीक है, तो ये भी ध्यान रखना है कि मोंग मोंग त्यौहार जो है हर साल सितंबर के पहले सप्ताह में पड़ता है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि राज्य की कार्यकारी शक्ति किसके पास होती है? राज्य की कार्यकारी शक्ति जो है राज्यपाल के पास होती है। ठीक है, अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से किस क्रांतिकारी को गांधी जी ने देशभक्तों में राजकुमार कहा था? तो सुभाष चंद्र बोस को। ठीक है, 1942 में गांधी जी ने बोस को देशभक्तों के बीच राजकुमार कह करके संबोधित किया था। ठीक है, अगला प्रश्न है कि लंदन में इंडिया यूके अचीवर्स ऑनर्स द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किसे प्रदान किया गया? करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है ये। तो डॉक्टर मनमोहन सिंह। ठीक है, भूतपूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह। अगला प्रश्न साइंस से है कि परम शून्य ताप पर गति क्या होती है? परम शून्य ताप पर गति जीरो होती है। इस ताप पर पदार्थ के अणुओं की गति शून्य हो जाती है। ठीक है, इसका मान माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस होता है। ठीक है, क्वांटम अभियांत्रिकी में क्वांटम यांत्रिकी की भाषा में कहें तो परम शून्य ताप पर पदार्थ अपने ग्राउंड स्टेट में होता है, जो न्यूनतम ऊर्जा का स्टेट है। अगला प्रश्न पूछा गया कि आयुष्मान खुराना का यूनिसेफ इंडिया से क्या संबंध है? तो आयुष्मान खुराना यूनिसेफ इंडिया के राष्ट्रीय राजदूत हैं। ठीक है, 18 फरवरी 2023 को आयुष्मान खुराना को राष्ट्रीय राजदूत नियुक्त किया गया। ठीक है, आयुष यूनिसेफ इंडिया के द्वारा। अगला प्रश्न है कि पूंजी की स्टॉक में वृद्धि को क्या कहा जाता है? तो पूंजी की स्टॉक में वृद्धि को शुद्ध निवेश कहा जाता है। शुद्ध निवेश बराबर होता है सकल निवेश माइनस मूल्य ह्रास। ठीक है, देखिए किसी भी अर्थव्यवस्था में पूंजी स्टॉक में वृद्धि को शुद्ध निवेश या नई पूंजी निर्माण द्वारा मापा जाता है, जिसे शुद्ध निवेश बराबर सकल निवेश माइनस मूल्यह्रास के रूप में व्यक्त किया जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि वेतन में समानता का वर्णन संविधान के किस भाग में है? तो भाग चार में है। अनुच्छेद की अगर बात करें तो अनुच्छेद उनतालीस डी और इकतालीस के माध्यम से पुरुषों और महिलाओं दोनों के लिए समान काम के लिए समान वेतन और काम के अधिकार के सिद्धांत को मान्यता दी गई है।
भारत का संविधान का जो भाग चार है, राज्य के इसमें नीति निर्देशक सिद्धांत मतलब डीपीएसपी शामिल है। इन सिद्धांतों का मूल उद्देश्य क्या है? लोगों को सामाजिक आर्थिक न्याय सुनिश्चित करना और भारत को एक कल्याणकारी राज्य के रूप में स्थापित करना। अगला प्रश्न पूछा गया कि मदावुर वासुदेवन नायर का संबंध किस शैली से है? तो कथकली इसका राइट आंसर है, कथकली पे आपको टिक करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि राष्ट्रीय भूभौतिकी अनुसंधान संस्थान किस पर शोध करता है? तो पृथ्वी की जटिल संरचना के ऊपर। कहने का मतलब ये है केवल यही नहीं, ये जो है भूकंप विज्ञान, भूगतिकी, भूपर्यावरण के अध्ययन के अतिरिक्त हाइड्रोकार्बन, खनिज, भूजल स्रोतों के अन्वेषण में इसका जो है प्रमुख योगदान है। और आपसे पूछा जाए कि संस्थान कहाँ है, तो ये हैदराबाद में स्थित है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि पानी पानी होना मुहावरे का अर्थ क्या है? लज्जित होना। ठीक है, अपेक्षा का विलोम उपेक्षा होता है। ठीक है, अनपेक्षित का विलोम अपेक्षित होता है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि जाकिर उस्ताद जाकिर हुसैन का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो उस्ताद जाकिर हुसैन का संबंध जो है तबला से है, रिपीटेड क्वेश्चन है। ठीक है, भूटान की सीमा किस भारतीय राज्य से लगती है? ठीक है, तो भारतीय कई बार बता चुका हूं आपको कि भारत के साथ जिन राज्यों की सीमा लगती है, ठीक है, उनके खेल क्या हैं, उनकी मुद्राएं क्या हैं, ठीक है, ये सब आपको, उनकी राजधानियां क्या हैं, ठीक, ये आपको ध्यान में रखना है। तो भूटान की जो सीमा है वो पश्चिम बंगाल ऑप्शन में था, पश्चिम बंगाल से लगती है। वैसे भारतीय राज्य पश्चिम बंगाल, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम और असम भूटान के साथ अपनी सीमाएं साझा करते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया है कि राज्यपाल की क्षमादान की शक्ति का संबंध किस अनुच्छेद से है? तो अनुच्छेद 161 इसका राइट आंसर है। वहीं अगर राष्ट्रपति के बारे में बात की जाए तो अनुच्छेद 12 के तहत राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति प्राप्त है। ठीक है, अगला प्रश्न पूछा गया कि जर्मन शांति पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया? करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, तो सलमान रुश्दी इसका राइट आंसर है। भारत में जन्मे अमेरिकी लेखक सलमान रुश्दी ने जर्मन बुक ट्रेड 2023 का शांति पुरस्कार जीता है। भारत में पहला आम चुनाव कब हुआ था? ठीक है, 25 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन। 25 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर के 21 फरवरी उन्नीस सौ बावन तक ये चुनाव चला था। वहीं अगर आपसे दूसरा पूछा जाता है तो 24 फरवरी से 14 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन तक, और तीसरा अगर पूछा जाए तो 19 से 25 फरवरी तक, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न है किस देश ने 1977 में भारतीय नृत्यांगना मल्लिका साराभाई को फ्रेंच पाल्मे डी ओर पुरस्कार से सम्मानित किया? ठीक है, तो इसमें कितना आसान हो, देखिए फ्रेंच शब्द जुड़ा है ना, फ्रेंच मतलब क्या, फ्रांस। ठीक है, आसान है, कितना आसान है। ठीक है, तो मल्लिका साराभाई को 1977 में उनका पहला पुरस्कार मिला। वह फ्रेंच पाल्मे डी ओर की प्राप्तकर्ता थी और पेरिस में उन्हें पुरस्कारों के बीच 25 देशों के 400 नर्तकियों के बीच सर्वश्रेष्ठ एकल कलाकार के रूप में सम्मानित किया गया था। ठीक है, अगला प्रश्न है कि पोलोमिक घटक का संबंध किस खेल से है? तो पोलोमिक घटक का संबंध है टेबल टेनिस से। ठीक है, ये पश्चिम बंगाल से इनका संबंध है और महत्वपूर्ण बात यह है कि इन्होंने तीन जूनियर राष्ट्रीय चैंपियनशिप 1996, 1998 और 1999 और साथ ही उन्नीस सौ अट्ठानवे और 2016 के बीच सात वरिष्ठ राष्ट्रीय चैंपियनशिप जीती है। ठीक है, अगला प्रश्न पूछा गया है कि अनुच्छेद 12 का संबंध किससे है? तो अनुच्छेद 12 में राज्य शब्द को परिभाषित किया गया है। देखिए, जो अनुच्छेद 12 है, भारत के संविधान में एक प्रावधान है कि जो संविधान में उल्लिखित राज्य शब्द को परिभाषित करता है। इसमें केंद्र सरकार, संसद, राज्य सरकार और राज्य विधानमंडल शामिल है। इन संस्थाओं के अलावा कुछ स्थानीय प्राधिकरणों और अन्य प्राधिकरणों को भी संविधान के तहत राज्य माना जाता है। ठीक है, अभी एक विवादित बयान आया था कि भारत को देश नहीं मानते हम। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे साफ तौर पे स्पष्ट संविधान में अनुच्छेद 12 कहता है कि राज्य की परिभाषा क्या है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुम्मी किस राज्य का लोक नृत्य है? कुम्मी जो है ये तमिलनाडु का लोक नृत्य है। विजेंद्र सिंह का संबंध किस खेल से है? तो विजेंद्र सिंह का संबंध जो है बॉक्सिंग से है और वह ओलंपिक पदक जीतने वाले भारत के पहले मुक्केबाज बने जब उन्होंने 2008 के बीजिंग खेलों में कांस्य पदक जीता। अगला प्रश्न साइंस से है कि निश्चित आकार वाले कठोर पदार्थ को क्या कहा जाता है? निश्चित आकार वाले कठोर पदार्थ को ठोस कहा जाता है। भारत में अंतरिम सरकार का गठन कब किया गया था? ठीक है, तो दो अक्टूबर, दो सितंबर 1946 को, दो सितंबर 1946 को, दो सितंबर 1946 को अंतरिम सरकार का गठन जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में किया गया था। अंतरिम सरकार के गठन का प्रावधान जो है एक कैबिनेट, कैबिनेट मिशन योजना में निहित था। ठीक है, मतलब देश चलाने के लिए अंतरिम सरकार का गठन किया गया था जब चुनाव नहीं हुआ था। जनगणना 2011 के अनुसार भारत में हिंदू जनसंख्या करोड़ में कितनी है? 121 करोड़। ठीक है, साल 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में हिंदुओं की कुल संख्या 121 करोड़, आबादी का 79.8% हिस्सा है। दुनिया में 94% फीसदी हिंदू भारत में रहते हैं। अगला प्रश्न है कि भीमा नदी की सहायक नदी के किनारे कौन सा नगर बसा हुआ है? तो पंढरपुर। ठीक है, अगला प्रश्न है कि गौरव घई का संबंध किस खेल से है? गौरव घई एक गोल्फर हैं। ठीक है, पेशेवर गोल्फर हैं। अगला प्रश्न है कि भारत में कितने राष्ट्रीय त्यौहार मनाए जाते हैं? तो भारत में कुल तीन राष्ट्रीय त्यौहार मनाए जाते हैं। कौन-कौन से? गणतंत्र दिवस 26 जनवरी, स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त और गांधी जयंती 2 अक्टूबर। अगला प्रश्न है कि लाइसेंस राज किससे संबंधित है? लाइसेंस राज का संबंध जो है नियमों और नौकरशाही से है। देखिए लाइसेंस राज शब्द का प्रयोग जो है उन्नीस सौ इक्यावन से 1990 के दौरान सरकार की आर्थिक नीतियों को संदर्भित करने के लिए किया जाता है। लाइसेंस राज नियमों और संबंधित नौकरशाही को संदर्भित करता है जो वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन और उन्नीस सौ इक्यावन के बीच भारत में भारतीय व्यवसायों को स्थापित करने और चलाने के लिए आवश्यक थे। अगला प्रश्न पूछा गया है कि तरल का विलोम, तरल का विलोम ठोस होता है। तलवे चाटना मुहावरे का अर्थ चापलूसी करना। शर्म का पर्यायवाची लज्जा, क्रीड़ा, लाज, त्रपा, हया, पश्चाताप, पछतावा। ठीक है, जैसा ऑप्शन में दिया रहेगा वैसा आप क्या करेंगे, टिक करेंगे।
अगला प्रश्न पूछा गया है कि लालच का विलोम, लालच का विलोम संतोष होता है, संध्या का विलोम उषा होता है। 2022 एशियाई खेलों की मेजबानी किसने की? तो 2022 जो है एशियाई खेल हुए थे वो हांगझोउ चाइना में हुए थे, ठीक है। अब एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पे और जान लीजिए, शुभंकर आपसे पूछा जा सकता है। तो एशियाई खेल 2022 का जो शुभंकर था वो तीन स्पोर्टी रोबोट है जो कि हांगझोउ शहर के यूनेस्को विश्व धरोहर स्थलों का प्रतिनिधित्व करते हैं, जिसे सामूहिक रूप से स्मार्ट टेबलेट के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न पूछा गया है कि राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण की स्थापना कब हुई? तो 9 नवंबर उन्नीस सौ पंचानवे को। भारत कितने देशों के साथ सीमा साझा करता है? बार बार देखिए क्वेश्चन ये रिपीट हो रहा है, ठीक है, इसके पहले भी क्वेश्चन आ चुका है। ये सात देशों के साथ सीमा साझा करता है। कौन कौन से हैं? अफगानिस्तान, पाकिस्तान, भूटान, नेपाल, चीन, म्यांमार, बांग्लादेश, ठीक है। अगला प्रश्न है कि शक्ति का मात्रक क्या है? शक्ति का मात्रक वाट होता है। सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की? सत्यशोधक समाज की स्थापना ज्योतिराव फुले ने की, ठीक है। सत्यशोधक समाज का मतलब क्या होता है? सच की खोज करने वाला समाज। 24 सितंबर सन अठारह सौ तिहत्तर में ज्योतिराव फुले द्वारा स्थापित एक पंथ है ये, ठीक है। अगला प्रश्न है कि I S I S S F विश्व चैंपियनशिप 2023 में भारत ने कितने पदक जीते? मेरे कितने भाई हैं कि एक एस के साथ चार एस लगा देंगे, कहेंगे आई एस एस एफ, लेकिन भाई ऐसे नहीं पढ़ा जाता है, इसको ऐसे पढ़िए आई एस एस एफ। मैं तो ऐसे ही पढ़ता हूँ, ठीक है, हाँ आई एस एस एफ, नहीं तो कितने बहादुर लोग हैं जोड़ देंगे उसी में आई एस एस एफ। हाँ, तो आई एस एस एफ विश्व चैंपियनशिप 2023 में भारत ने कितने पदक जीते? तो टोटल है सत्रह पदक भारत ने जीते थे, ठीक है। अच्छा, बात करूं कब हुआ था ये, तो 16 से 24 जुलाई तक ये आई एस एस एफ विश्व जूनियर विश्व चैंपियनशिप 2023 का आयोजन साउथ कोरिया के चांगवोन शूटिंग रेंज में किया गया था। ये इस साल का ये तीसरा संस्करण था, ठीक है। इस आयोजन में भारत के प्रभावशाली प्रदर्शन से आई एस एस एफ जूनियर विश्व चैंपियनशिप 2023 में छह स्वर्ण, छह रजत और पांच कांस्य सहित कुल बारह पदक भारत ने जीते, ठीक है, और इंडिया दूसरे स्थान पर रहा। अगला प्रश्न है कि योसंग त्योहार कहाँ मनाया जाता है? तो योसंग त्योहार जो है मणिपुर में मनाया जाता है। लमता महीने, लमता महीने वहाँ के भाषा में लमता महीने बोलते हैं। लमता महीने का मतलब होता है फरवरी मार्च की पूर्णिमा के दिन ये पांच दिवसीय कार्यक्रम मनाया जाता है। अगला प्रश्न है कि नुआखाई उत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो नुआखाई उत्सव जो है ओडिशा में मनाया जाता है। ये किसानों का त्यौहार है, नए फसल के स्वागत के लिए मनाया जाता है। नुआखाई जो है गणेश चतुर्थी के एक दिन बाद ये त्यौहार मनाया जाता है, ठीक है, और एक सामाजिक त्यौहार है।
अगला प्रश्न पूछा गया कि आयुष्मान भारत योजना की शुरुआत कब हुई? तो आयुष्मान भारत योजना की शुरुआत जो है 23 सितंबर 2018 को पूरे भारत में इसको लागू किया गया। ठीक है, आयुष्मान भारत योजना या प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना भारत सरकार की क्या है? एक स्वास्थ्य योजना है। ठीक है, 2018 के बजट सत्र में वित्त मंत्री अरुण जेटली ने इस योजना की घोषणा की थी। योजना का उद्देश्य क्या है? कमजोर, आर्थिक रूप से कमजोर मतलब जो बीपीएल धारक हैं उनको स्वास्थ्य बीमा मुहैया कराना। अगला प्रश्न है कि भारत डिजिटल मिशन के निदेशक कौन है? तो प्रवीण शर्मा इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है कि इंडिका के लेखक कौन है? इंडिका के लेखक जो कौन है? मेगस्थनीज। ठीक है, ये यूनासी यूनानी भाषा में लिखी गई एक पुस्तक है जिसमें मौर्यकालीन भारत के समाज, नगरों और भूगोल आदि का विस्तृत वर्णन है। अगला प्रश्न है कि संयुक्ता पाणिग्रही का संबंध किस नृत्य शैली से है? तो संयुक्ता पाणिग्रही का संबंध ओडिसी नृत्य शैली से है। महत्वपूर्ण बात यह है कि संयुक्ता पाणिग्रही ओडिसी नृत्य के क्षेत्र में आने वाली पहली उड़िया महिला हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है कि बंगाल का विभाजन किस वर्ष हुआ? बंगाल का विभाजन 1905 में हुआ। आपसे अक्सर ये पूछा जाता है कि बंगाल के विभाजन के समय वायसराय कौन था? तो लॉर्ड कर्जन था। ठीक है, और ये भी पूछा जाता है कि बंगाल के विभाजन कारण क्या था, अंग्रेजों ने बंगाल को विभाजित क्यों किया? तो उन्होंने प्रशासनिक कारणों का हवाला दिया। अगला प्रश्न पूछा गया है कि लक्ष्य सेन का संबंध किस खेल से है? तो लक्ष्य सेन का संबंध जो है बैडमिंटन से है। ठीक है, गौतम बुद्ध ने किस भाषा में उपदेश दिए थे? तो गौतम बुद्ध ने पाली भाषा में उपदेश दिए थे। ठीक है, पाली भाषा जो है ये शिक्षित शिक्षित मतलब पुजारियों और पंडितों द्वारा बोली जाने वाली भाषा थी। ठीक है, अगला प्रश्न है कि चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु का नाम क्या था? तो चंद्रगुप्त गुप्त के गुरु का नाम क्या था? चाणक्य था। ठीक है, चाणक्य जो है चंद्रगुप्त मौर्य का गुरु था। ठीक है, और उन्हें प्रथम संपूर्ण भारतीय साम्राज्य की स्थापना का श्रेय भी दिया जाता है। चाणक्य, जिनको कि हम कौटिल्य विष्णुगुप्त के नाम से भी जानते हैं, मगध क्षेत्र में पाटलिपुत्र में शक्तिशाली नंदवंश को उखाड़ फेंकने में चंद्रगुप्त की मदद करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। ठीक है, अगला प्रश्न है कि प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना की शुरुआत कब हुई? इसके ऊपर क्वेश्चन पहले भी आ चुका है। तो प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना की शुरुआत 17 सितंबर 2023 को विश्वकर्मा जयंती के अवसर पर, ठीक है, पीएम विश्वकर्मा योजना के नाम से इसकी शुरुआत की गई। ठीक है, वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो एक लाइक जरूर से कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।